Thakur Ji Ka Prasad. महाराष्ट्र में केशव स्वामी नाम के एक महात्मा थे। वे जानते थे कि भगवान नाम जपने से कलयुग के दोष दूर हो जाते हैं। यदि कोई शुरू में होठों से भगवान का नाम जपे, फिर कंठ में, फिर हृदय से जपे और नाम के अर्थ में लग जाए तो हृदय में भगवान प्रकट भी हो सकते हैं। एक बार केशव स्वामी बीजापुर, कर्नाटक गए। उस दिन एकादशी थी। रात को केशव स्वामी ने कहा, चलो आज जागरण की रात्रि है, सब भक्त है, तो प्रसाद ले आओ। अब फलाहार में क्या लें? रात्रि को तो फल नहीं खाना चाहिए। बोले, सौंठ और शक्कर ठीक रहेगी क्योंकि शक्कर शक्ति देगी और सौंठ कफ का नाश करेगी। अकेली शक्कर उपवास में नहीं खानी चाहिए। सौंठ और शक्कर ले आओ, ठाकुर जी को भोग लगाएंगे। अब देर हो गई थी, लगभग अर्धरात्रि का समय हो रहा था। दुकान वाले तो सब सो गए थे। किसी दुकानदार को जगाया। लालटेन का जमाना था। सौंठ के टुकड़े और वचनाग के टुकड़े एक जैसे लगे तो अंधेरे अंधेरे में दुकानदार ने सौंठ की बोरी के बदले वचनाग की बोरी में से सौंठ समझ के पांच सेर वचनाग तोल दिया। अब वचनाग तो हलाहल जहर होता है, फोड़े फुंसी की औषधि बनाने वाले वैद्य उससे ले जाते थे। अंधेरे अंधेरे में शक्कर के साथ वचनाग पीसकर प्रसाद बना दिया गया और ठाकुर जी को भोग लगा दिया। ठाकुर जी ने देखा कि केशव स्वामी के सभी भक्त सुबह होते होते मर जाएंगे। उनको तो बेचारों को खबर ही नहीं थी कि सोंठ की जगह यह हलाहल जहर आया है। ठाकुर जी ने करुणा कृपा करके प्रसाद में से जहर स्वयं ही खींच लिया। सुबह व्यापारी ने देखा तो बोला, अरा रा रा, यह क्या हो गया? सोंठ का बोरा तो ज्यों का त्यों पड़ा है, मैंने गलती से वचनाग दे दिया। वे सब भक्त मर गए होंगे, मेरा तो सत्यानाश हो जाएगा। व्यापारी डर गया, दौड़ा दौड़ा आया और बोला, कल मैंने गलती से वचनाग तौल के दे दिया था, किसी ने खाया तो नहीं? केशव स्वामी बोले, वह तो रात को प्रसाद में बंट गया। व्यापारी, कोई मरा तो नहीं? नहीं, किसी को कुछ नहीं हुआ। केशव स्वामी और उस व्यापारी ने मंदिर में जाकर देखा तो ठाकुर जी के शरीर में विकृति आ गई थी। मूर्ति नीलवर्ण हो गई, एकदम विचित्र लग रही थी, मानो ठाकुर जी को जहर चढ़ गया हो। केशव स्वामी सारी बात समझ गए, बोले, प्रभु आपने भाव के बल से यह जहर चूस लिया, लेकिन आप तो सर्वसमर्थ हैं।
पूतना के स्तनों से हलाहल जहर पी लिया और आप जो के त्यों रहे, काली नाग के विष का असर भी नहीं हुआ तो यह वचना का जहर आपके ऊपर क्या असर कर गया? आप कृपा करके इस जहर के प्रभाव को हटा लीजिए और पूर्ववत हो जाइए। इस प्रकार स्तुति की तो देखते ही देखते व्यापारी और भक्तों के सामने भगवान की मूर्ति पहले जैसी प्रकाशमयी तेजोमय हो गई। समय कैसा भी हो, स्थिति कैसी भी हो, यदि भक्त के हृदय में भगवान विराजमान है तो भक्त का अहित कभी हो ही नहीं सकता। वह तेजोमय लीलाधारी भगवान अपने भक्तों की रक्षा हर प्रकार से करते ही हैं। जय जय श्री राधे।